Cross Cultural Psychology. Topic today is social motives in cultural context. मुख्तलिफ मोटिव्स जो हैं वो स्टडी किए गए हैं। एग्रेसिवनेस यानी जारहियत, तशद्दुद, हेल्पिंग बिहेवियर लोगों की मदद करना, प्रो सोशल बिहेवियर और अचीवमेंट मोटिवेशन। कितनी अहम है, कितनी मुख्तलिफ है, कितनी एक जैसी है अक्रॉस द कल्चर। अब बात यह है कि ये इंसानों के कुछ नेचुरल मोटिव्स हैं, जैसे गुस्से में आ जाना या तशद्दुद या जारहियत, तो तमाम कल्चर्स में आज नहीं, हिस्ट्री में पहला मर्डर ही इंसान के ज़मीन पे आते ही हुआ था। आ, उसकी शक्लें भी बदलती रही हैं, अब इवन साइबर वायलेंस आ गया है, बुलिंग का कॉन्सेप्ट आ गया है, लेकिन ये इंसानी नेचर में या उसके बिहेवियर में शामिल था और इस पर बहुत बहस हुई है। फ्रॉइड का पर्सपेक्टिव है, सोशल पर्सपेक्टिव्स हैं कि क्या इंसान की तबीयत ही में जारहियत है, तो अगर है तो तमाम इंसानों में होगी। लेकिन ये भी देखा गया कि कुछ कल्चर्स में एग्रेशन, क्राइम, जारहियत, बुलिंग, वायलेंस कम है, वो किसी मुल्क पे हमला नहीं करते, कोई मुल्क उन पे क्यों हमला करेगा। तो जबकि कुछ मुल्क जो हैं बाकायदा से कुछ मुल्कों पे हमला करते रहते हैं, जिनमें अमेरिका सर फहरिस्त है। तो ये एक स्टडीज़ हुई हैं और इसमें जो स्टडी किया गया है उसके ऊपर ये देखा जाता है कि इन डिफरेंसेस की वजह क्या है। कुछ कल्चर्स पीसफुल हैं, उनमें रेट कम है क्राइम का, जारहियत का, बल्कि दो नेबर्स हैं, कनाडा और अमेरिका। अमेरिका में गन वायलेंस बहुत कम है अमेरिका के मुकाबले में कनाडा में। कनाडा में गन रखने की रेशो उतनी ही है, लेकिन गन चला चला के लोगों को मारते फिरना या स्ट्रीट क्राइम में यूज़ होना वो अमेरिका में बहुत ज़्यादा है और कनाडा में उसके मुकाबले में बहुत कम है। तो इसको स्टडी करते हैं तो फिर ये देखते हैं कि क्या ये बायोलॉजी है, यानी ये कोई नेचर है, कोई इसका बायोलॉजिकल वजह है, क्या एनवायरनमेंट इसकी वजह है, चारों तरफ ऐसा हो रहा है, सोसाइटी का कल्चर है, इंडिविजुअल के हालात हैं, जैसे फिल्मों में होता है कि वो बचपन में जुल्म का शिकार हुआ और वो बड़े होके तो मौला जट बन गया, समथिंग लाइक that, या इन सारी चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन और इम्तजाज। इसमें उन्होंने स्टडी ये किया कि जंग जंगो जदल टाइप जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो कितने हैं, वायलेंट क्राइम्स जैसे मर्डर है, रॉबरी है, वो कितने हैं, हेड हंटिंग यानी टारगेट किलिंग टाइप कितनी है, और जादू करने का रिवाज कितना है जो नुकसान पहुंचाने वाला जादू होता है। इन सब को स्टडी करके उन्होंने ये नतीजा निकालते हैं कि कोई कल्चर एग्रेसिव है या कोई कल्चर नॉन एग्रेसिव है। फॉर एग्जांपल ये जो ट्राइब्स हैं, कवोना, अपाची, कमांची, राजूब, इपो एंड जनामाली, अभी अगर अफ्रीका में या ऑस्ट्रेलिया में कहीं भी ये ओरिजिनल इंडिजिनस ट्राइब्स को स्टडी किया गया तो इनको ज़्यादा एग्रेसिव कहा गया है, ठीक है। जबकि हॉपी इंडियन जो होते थे, आइको बुशमैन, सिमाई एंड हटराइट्स जो हैं, इनको कहा गया कि ये कम एग्रेसिव कल्चर्स हैं। ये रिसर्च की रेफरेंस मैंने नीचे दी हुई है और इस तरह से कल्चरल एस्पेक्ट ऑफ एग्रेशन को स्टडी की गई। अब मॉडर्न में इन्होंने ये स्टडी किया कि स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी वेस्टर्न और दो eastern Japan and Bali Batak from Indonesian cultures were studied. The sample consisted of adolescents, यानी टीनेजर्स, उनकी मदर्स एंड उनके बच्चे। स्पेशली जो जापानीज एडोलेसेंट्स एंड चिल्ड्रन थे उनमें सिग्निफिकेंटली लोअर एग्रेशन थी compare to the European sample. तो ये उन्होंने इस तरह से एग्रेशन के मोटिव को स्टडी किया। अचीवमेंट की तरफ आ जाते हैं क्योंकि हेल्पिंग वाले को हम आगे फिर चल के देखेंगे ज़्यादा डिटेल में। एक मास्टरी मोटिव है कि I should master something, I should be expert of something. आप चीज़ अच्छी सीखें और आपको वो करती हुई नज़र आए और आपको उसकी अप्रिसिएशन मिले कि आपको ये काम बहुत अच्छा करना आता है, चाहे वो स्पोर्ट्स हो या स्टडी हो या स्किल हो या कोई प्रोफेशनल एक्सपर्टीज़ हो। ये तकरीबन यूनिवर्सल है, ये तमाम कल्चर्स में पाया जाता है। अब इस अचीवमेंट मोटिव से कैसे ये डेवलप होगा ये इस पे डिपेंड करता है कि आपकी क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या मौके आपको मिल रहे हैं, क्या इंसेंटिव या रिवॉर्ड्स मिल रही हैं और आपको इंकरेजमेंट या डिस्करेजमेंट कितनी मिल रही है। ये मैकलीलैंड ने अचीवमेंट मोटिवेशन पे बहुत काम किया है, नाइनटीन फिफ्टीज़ से उनकी बहुत रिसर्चेज हैं। तो हमें ये पता चला कि अर्ली इंडिपेंडेंस ट्रेनिंग जो है वो इम्पॉर्टेंट है। जितनी जल्दी बच्चों को इंडिपेंडेंटली सोचने और मेहनत करने की आदत होगी उतनी ही अचीवमेंट के बाद अकम्पलिशमेंट डेवलप होगी। ठीक है, ख्वाहिश रखना कि आप कामयाब हो और कामयाबी हासिल करने में जो फ़र्क है वो इंडिपेंडेंट थिंकिंग है। और पाकिस्तान में जितनी जल्दी ये स्कूल कॉलेज के बच्चों के माँ बाप को समझ आ जाए उतना ही हमारे लिए बेहतर होगा। अब अर्ली को भी हर कल्चर में अलग तरह समझा जा सकता है। डेवलपमेंटल एज क्या है, तो क्रॉस कल्चरल स्टडीज़ ये कहती हैं कि ये जो स्टेज है आठ साल की उम्र पे पहुंचती है और उस वक्त के बाद आप इंडिविजुअल डिफरेंस देख सकते हैं कि ये बच्चा जो है ये अचीवमेंट मोटिवेशन में भी अच्छा है और हासिल भी कर रहा है जो वो करना चाहता है।